Hi everyone welcome back to AA online solution क्या हाल है जी? आप सभी लोग कैसे उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हम लोग आज इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ बिहार बोर्ड का नॉन हिंदी, है ना? और कंटिन्यू यहाँ पे क्लास चल रही है तो नॉन हिंदी यहाँ पे चैप्टर नंबर फाइव पढ़ने वाले हैं जी, ठीक है? हालाँकि चैप्टर बहुत आसान है, नॉन हिंदी या उर्दू या लैंग्वेज जो भी सब्जेक्ट है ना, चैप्टर बहुत आसान होता है, आपको पढ़ने की जरूरत है। लेकिन आप लोग के रिक्वेस्ट है सर, एक बार पढ़ा दीजिए, थोड़ा सा व्यू पॉइंट्स दे दीजिए ताकि हमको ज़्यादा अध्ययन करना ना पड़े, है ना? लेकिन अगर आप अध्ययन करते किताब को तो ज़्यादा ही बेस्ट रहता है, लेकिन भाई आजकल पढ़ता कौन है। चलिए तो ध्यान से, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लेते हैं तो इस चैप्टर का मेन पर्पज, ये क्वेश्चन चैप्टर बोलना क्या चाहता है, और इस चैप्टर से जितना सारा ऑब्जेक्टिव्स आपको मिलेंगे ना, वो सारा आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अभी हम यहाँ पे इसका ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे, ओके? तो आप लोग कैसे हो जी? जितने सारे बच्चे आगे, मुंतशिर, मुर्शीद, जुनैद, तनवीर, कमरान, ठीक है जी, वेरी गुड, सभी को गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, वालेकुम सलाम। चलिए शुरू करते हैं सवाल को, है ना? तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये है चैप्टर नंबर फाइव है, हुंडरू का जलप्रपात, हुंडरू का जलप्रपात। और इसके अगर राइटर की बात कर ले तो राइटर का नाम बहुत जरूरी है। तो पहले हम इसका राइटर का नाम बताते हैं। तो आप लोग अगर याद है तो बताओ इसके लेखक कौन है, इसके लेखक कौन है, इसके लेखक का नाम क्या है बताइए जरा, लेखक का नाम क्या है बताओ, किसको किसको याद है? इसके लेखक का नाम है कामता, कामता प्रसाद सिंह, कामता प्रसाद सिंह काम, ये इसके राइटर का नाम हो गया। और ये हुंडरू का जलप्रपात जो है ना, ये क्या है, इसकी विधा क्या है? हुंडरू का जलप्रपात के अगर पूछा जाए इसकी विधा क्या है ना, इसका विधा क्या है, विधा समझते हैं ना, इसका विधा क्या है, तो ये है यात्रा वृत्तांत। क्या है? यात्रा, यात्रा वृत्तांत, यात्रा वृत्तांत, यात्रा वृत्तांत जो है इसकी विधा है। ये सवाल बहुत पूछता है कि सवाल आपसे पूछ लेगा कि बालगोबिन्द भगत की विधा क्या है, तो बालगोबिन्द भगत आपने क्या पढ़ा, रेखा चित्र था। उसी प्रकार ईदगाह की विधा क्या है, तो ईदगाह कहानी था, है ना। करमवीर की विधा क्या था, करमवीर कविता था। इस तरह पूछेगा हुंडरू का जलप्रपात का विधा क्या है, तो यात्रा, यात्रा वृत्तांत। बहुत आसान है, आप इसको देखेंगे तो बहुत अच्छे से कर सकते हैं, वेरी गुड। इसके राइटर का नाम बहुत इंपॉर्टेंट, ये दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट, या, या कामता प्रसाद सिंह काम और यात्रा वृत्तांत। इसका मेन पर्पज क्या है, एक आदमी रहता है किंवदंती, किंवदंती किसको नाम करके, वो जाता है यहाँ घूमने के लिए हुंडरू का जलप्रपात, और समझो एक ब्लॉगिंग करता है, ब्लॉग होता है ना, हाँ भाई देखिए ये है वो, बस ये करता है, और वो जो कुछ देखा है उसमें वो किताब में लिख दिया है, ब्लॉग कर दिया है, उसको ब्लॉगिंग बोलते हैं, है ना। घूम घूम करके यात्रा वृत्तांत, यात्रा वृत्तांत मतलब ये ब्लॉग होता है, ठीक है ना। और उसी बात को हमको पढ़ना है। फिलहाल एक छोटी सी मोटिवेशन पहले आपके लिए हम यहाँ पे पेश करते हैं। बोलता है क्या कि भीड़ में शेर मच, भीड़ में शोर मचाने वाले भीड़ में ही रह जाते हैं, सफल तो वो होते हैं जो खामोशी से मेहनत करते हैं। सिर्फ ये भुकने से नहीं होता है, छोटी knowledge is a dangerous knowledge. भीड़ में शोर मचाने वाले ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा चालाक है, हाँ कुछ ऐसे लोग होते हैं जो जानते थोड़ा मना और भुकते हैं ज्यादा। वही बोलता है भीड़ में शोर मचाने वाले सफल नहीं होते हैं, वो भीड़ में ही रह जाता है। जीतता वही है, सफल वही होता है जो खामोशी से मेहनत करता है, चुपचाप सैड से अपना रास्ता जो खुद बनाता है वही सफल होता है। ओके, खैर मोटिवेशनल तो हमारे लाइफ में आती रहती है। ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर जो है ना, चैप्टर के शुरू में आपको हुंडरू का जलप्रपात जो है उस शुरू में जो है ना ये जो लिखा हुआ है ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारी बातें आपको मालूम चलेगी, आपको हम यहाँ पे बताते चलते हैं। बोलता है क्या है, सामान्यतः यात्रा वृत्तांतों में पारंपरिक रूप में महत्वपूर्ण धार्मिक सांस्कृतिक स्थानों का वर्णन किया जाता है। जो यात्रा वृत्तांत जो घूमते हैं लोग जाकर के क्या करते हैं बताओ, घूमने में क्या करते हैं, वहां पे कहीं का कुछ महत्वपूर्ण स्थान है या कोई धार्मिक चीज है या सांस्कृतिक स्थान है, कोई मोन्यूमेंट है, है ना, उसके बारे में लोग दिखाते हैं। व्लॉग में तो ही होता है। हुंडरू का जलप्रपात आदिवासी संस्कृति की विशेषता को उभार उभागर करने वाले वृत्तांत है। देखो ध्यान से सुने, सवाल बनता है कि हुंडरू का जलप्रपात किस संस्कृति की विशिष्टता को उभारने का यात्रा वृत्तांत है, तो याद करना आदिवासी संस्कृति। किसकी? आदिवासी संस्कृति। ये पॉइंट याद करना क्योंकि बच्चा यहीं पे फंस जाता है, ये मेन है। अब बच्चा इसको पढ़ता नहीं है, मेन यही है पॉइंट। तुम्हारा किताब का सबसे टॉप पे लिखा रहता है कि हुंडरू का जो जलप्रपात है आदिवासी, वहां के जो वहां के जो आदिवासी लोग रहते हैं ना, जो जंगली में रहने वाले लोग हैं, आदिवासी के में क्या विशेषता है, है ना, क्या खासियत है, क्या भिन्नताएं हैं, उसके बारे में उभारने की उभारने वाला यात्रा वृत्तांत। वहां के बारे में किताब में पूरा बताया था कि वो कैसे रह रहे हैं, कैसे क्या करते, उस प्रकार। बोलता है कि इस दृष्टि से पाठ उल्लेखनीय है। पहाड़, वहां पहाड़ के बारे में बताया गया, नदी जंगल की सुंदरता के बारे में इस कहानी में बताइए, यात्रा वृत्तांत में बताया गया है। यहाँ के इलाके के आसानी से उपलब्ध अबरख, अब यहाँ पे अबरख जो है और कोयला वगैरह के बारे में बताया गया है। यानी प्रकृति के साथ ही मनुष्य के जीवी आ, क्या है, जीवी जीजीविषा, जीसी क्या लिखा हुआ, जीजीविषा और श्रम की महत्ता का ही संयोजन है। पाठ में बहुलवादी, देखिए अब एक पॉइंट यहाँ शुरू होता है, पाठ में बहुलवादी संस्कृति के प्रति विश्वास प्रकट किया गया है। सवाल बोलता है, आ, सवाल आएगा हुंडरू का जलप्रपात पाठ में किस संस्कृति, किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है, किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया बताइए सभी लोग। वेरी गुड। सवाल आएगा कि इस चैप्टर में हुंडरू का जलप्रपात में किसके प्रति, किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है, तो बोलेगा बहुलवादी संस्कृति के प्रति प्रति। ये दो सवाल बनता है यहां से कि बहुलवादी संस्कृति के प्रति जो है विश्वास जो है प्रकट किया गया है। और ये जो चैप्टर है किसको उभारने का काम करता है, आदिवासी संस्कृति की जो विशेषता है उसको उभारने का काम, उसको उजागर करने का काम करता है। लेकिन बोलता है यहाँ पे किसके प्रति विश्वास प्रकट करता है, तो बहुलवादी संस्कृति। ये तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। झरना की सुंदरता और प्रकृति दृश्यों का विशेषता उद्घाटन के पाठ में रोचक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा मेन मेन जो तथ्य बताया गया, इंपॉर्टेंट बातें बताया गया, उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं।
ये देख सकते हैं आप, ये क्या है बताओ? आपने से कोई है जो हुंडरू का जलप्रपात गया बताओ? किसने किसने गया? कोई है? मैं तो खुद नहीं गया हूँ, अगर आप लोगों में से कोई गया तो बताओ। अब ये जो है ना <clears throat> ये नाम है, एक नाम है किंवदंती, शायद यही नाम है, किंवदंती एक नाम यहाँ पे दिया गया है कि ज्यादा ब्लॉगिंग करने के लिए, घूमने के लिए, ये बत-, यही सारे कहानी, सारी बातें बताते हैं यहाँ पे कि क्या है नहीं है। ये है हुंडरू का जलप्रपात। और जलप्रपात है कहाँ बताओ, ये कहाँ है, ये स्थान बताइए, ये स्थ-, ये कहाँ है? हुंडरू का जलप्रपात है कहाँ भाई? ये पड़ता है झारखंड में। कहाँ है? झारखंड में पड़ता है, झारखंड में, झारखंड में पड़ता है हुंडरू का जलप्रपात। और झारखंड के किस जिला में पड़ता है बताओ? वेरी गुड, अच्छा <laughs> झारखंड के किस जिला में पड़ता है? तो झारखंड के रांची जिला में पड़ता है, रांची, रांची, रांची जिला में पड़ता है। और रांची में एक जगह है जिसको बोलते हैं क्या, आ, अरे यार देखो रांची में एक जगह क्या नाम है उसको बोला गया है, नाम से ही निकल गया। <clears throat> रांची में ही पड़ता है, झारखंड के रांची में पड़ता है। रांची में एक जगह है, आ, उसको क्या बोला गया, बात दिमाग से निकल रही है, खैर बताते हैं आपको। यहाँ पे एक कहानी में बात बताता है कि जो हुंडरू का जल, जल प्रपात, जो, जो जल है ना, जो पानी जो आ रहा है, ये पानी कहाँ से आ रहा है? ये पानी जो आ रहा है ना, एक नदी है, उस नदी का नाम है, पानी का मतलब उद्गम कहाँ से हो रहा, उद्गम है ना, उद्गम स्थान, उद्गम स्थान, पानी कहाँ से आ रहा? तो पानी जो एक नदी का नाम है स्वर्ण रेखा नदी। क्या नाम है? स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा नदी है, स्वर्ण रेखा नदी है। स्वर्ण रेखा नदी से करीब बोलता है कि 50 मील, 50 मील दूर जाता है, है ना, तब जाकर के ये जो है झरना बनता है, हुंडरू का जलप्रपात का झरना बनता है। इस कहानी में बताया गया है कि जो झरना जो देख रहे हैं, ये जो पानी जो गिर रहा है 243 फीट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो झरना जो गिर रहा है ना इतना ऊपर से, ये कितना, कितना ऊंचा से गिर रहा है, तो 243 फीट। सारी बातें नोट कीजिएगा ध्यान से, 243 फीट जो है ऊपर से पानी नीचे गिरता है, और जब पानी नीचे गिरता है तो उछलता भी पानी बहुत ज्यादा। 243 फीट से ऊपर से नीचे गिर रहा तो नीचे से उ-, उछलता भी बहुत ज्यादा, तो बोलता फीट पानी गिरता है इतना से 200 इतना गिरता है, और बोलता 20 फीट पानी ऊपर उछलता फिर जब गिरने के बाद कितना सीन मजा आता है देखने में। बीस फीट जो है, बीस फीट जो है उछलता है, देखिए ये सब याद कीजिएगा, 20 फीट जो है पानी उछलता है। ओके हाँ, 20 फीट पानी जो है ऊपर उछलता है। ओके समझ आ रही मेरी बात? हाँ, very good very good very good. यहाँ पे जाने का रास्ता बताया है कि अगर आप जाओगे तो आ, छोटा नागपुर एक जगह, हाँ देखो याद आ गया, छोटा नागपुर है ना, पुरुलिया नाम का रोड है, छोटा नागपुर से पुरुलिया, छोटा नागपुर से पुरुलिया जाओगे ना तो एक जगह है छोटा नागपुर से पुर-, इसका दूरी कहाँ से बताता है झू-, दूरी, तो बोलता है क्या कि छोटा नागपुर, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर से, पुरुलिया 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 जो है, छोटा नागपुर से पुरुलिया जाओगे तो कितना मील दूरी है? चौदह मील दूरी है, चौदह मील। और फिर पुरुलिया से, और फिर यहाँ से, यानी कि पुरुलिया से पुरुलिया से कहाँ जाओगे? रांची जाओगे। पुरुलिया से रांची जाओगे तो चूंकि रांची में ही तो है ना, पुरुलिया से रांची जाओगे तो फिर यहाँ से मिलेगा तेरह मील की दूरी पर है। तो टोटल दूरी कितना हो गया? छोटा नागपुर से टोटल दूरी कितना हो गया? रांची से पुरुलिया, रांची से, अच्छा मैंने उल्टा लिख दिया, रांची से पुरुलिया होगा ना, एक सॉरी सॉरी उल्टा मैंने लिख दिया, रांची से पुरुलिया होगा, हाँ रांची से पुरुलिया, रांची से पुरुलिया जो सड़क है, हाँ जाता है। और फिर पुरुलिया से, फिर पुरुलिया से कहाँ जाएगा? हाँ वही हुंडरू जाएगा, हुंडरू, हुंडरू, पुरुलिया से कहाँ जाएगा? हुंडरू जाएगा। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड, सबका कमेंट आ रहा। तो टोटल देखा जाए, टोटल यहां से जो है रांची से पुरुलिया चौदह और या पुरुलिया, पुरुलिया से हुंडरू तेरह, तो टोटल जो है सत्ताईस मील दूरी पड़ता है। ये सब बातें बताई गई। बाकी इसकी खूबसूरती के बारे में जितना चाहा तो वर्णन किया गया है, है ना। यहाँ पे एक पॉइंट बताया गया, देखिए जी वो किताब देखें, वो पॉइंट, हाँ। यहाँ पे एक पॉइंट बताया गया है जो कि हम आपको जानना जरूरी है। बताया यह गया है कि जो सुवर्ण रेखा नदी है ना, सुवर्ण रेखा नदी से जो पानी निकलता है तो पानी कहाँ कहाँ जाता है? एक तो आता है यहाँ पे हुंडरू जलप्रपात आता है, वो पानी रांची, सिंहभूम, सिंहभूमि, धनबाद, ये जो जगह है ना, सिंहभूम, धनबाद, बालासोर, ये चार जगह याद कीजिएगा। कौन कौन जगह है? रांची, धनबाद, सिंहभूम, बालासोर जाता है। ये सारे बता, बता बातें यहाँ पे बता दिया गया है। उसके बाद एक पॉइंट बताता है कि जो जो ये जो झर, ये जो है ना, ये जो हुंडरू का झरना है, एक तरफ बोलता है, एक तरफ रांची है, एक तरफ क्या है, एक तरफ बोलता है कि एक तरफ रांची है, रांची का जंगल है, और एक तरफ जो हजारीबाग है, एक तरफ जो है क्या है, हजारीबाग है, समझ रहा ना, हजारीबाग है। यानी कि हुंडरू के एक साइड में एक तरफ रांची का जंगल है और दूसरा साइड में हजारीबाग है, और बीच में पड़ता क्या, बीच में पड़ता हुंडरू का जलप्रपात। इस बात का संदेश बोलता देता है कि ये ना तो हजारीबाग का है ना तो रांची का है, बल्कि सभी के लिए है, है ना, सभी के लिए है, इसको दिमाग में रखिएगा। अच्छा एक बात यहाँ पे गांधी जी के द्वारा एक यहाँ पे सेंटेंस बोला गया है, गांधी जी के द्वारा एक सेंटेंस बोला गया है क्या कि महात्मा गांधी ने बोला था साध्य की पवित्रा, पवित्रता एवं महत्ता तभी है। साध्य मतलब जैसे ये साधन है, ये क्या है, एक साधन है, हम लोग यहाँ पे घूमने जाएंगे, क्यों, इसकी महत्ता क्यों है? तो बोलता गांधी जी कि साध्य की पवित्र, पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो। जब साधन महान होगा तभी हम यहाँ पे घूमने जाएंगे। तो महान है क्योंकि उतनी ऊंचाई से पानी गिरता है, सीन बहुत अच्छा होता है, है ना। तो गांधी जी का एक कथन याद कीजिएगा, सवाल में मिलेगा कि साध्य की पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन महान हो। महान मंजिल पर पहुँचने के लिए मार्ग भी महान होना चाहिए। देखिए कितना अच्छा बात बोला गया, महान मंजिल पर पहुँचना है तो आपको मार्ग भी बहुत अच्छा चुनना होगा, ठीक है ना। छोटा नागपुर एक जगह है, आपको बताया मैंने, स्वर्ग का टुकड़ा बोला गया है, इसमें याद कीजिएगा, छोटा नागपुर को, छोटा नागपुर को स्वर्ग का टुकड़ा बोला गया है। इसको हम छोटा कर यहाँ पे लिखते हैं, देखिए छोटा नागपुर के बारे में याद कीजिएगा, स्वर्ग का टुकड़ा, जन्नत का टुकड़ा बोला गया, स्वर्ग का टुकड़ा, स्वर्ग का टुकड़ा बोला किसको? छोटा नागपुर को, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर को स्वर्ग का टुकड़ा बोला गया। ये सारी बातें हैं। इसके बाद एक बार किंवदंती बताता है कि छोटा नागपुर से सात मील दूर, बोलता है क्या? बोलता है यहाँ से सात मील दूर इससे भी कई गुना बड़ा जो झरना, लेकिन रास्ता बहुत भयंकर है, है ना, वहां पे लोग को जाना इम्पॉसिबल है। तो बोलता है सरकार से विनती करता है कि सरकार को चाहिए कि उसको भी मतलब इंतजाम करना चाहिए ताकि लोग जाए वहां पे घूम सके। बताओ कोई दिक्कत? अब इसमें अब सब, अब इससे सवाल ऐसा भी आता है भाई कि पानी जो ऊपर से गिरता है ना, तो पानी यहाँ पे सब सांप की तरह चक्कर काटता है, सांप की तरह। वो भी सवाल आपको मिलेगा कि पानी जो गिरता है तो किसके तरह चक्कर काटता है? सांप की तरह पानी चक्कर काटता है। और ये पानी इतना सफेद गिरता है कि लगता है कि मोती का चूर है, मोती चूर के लड्डू सुने आप लोग, लगता कि मोती का व्हाइट मोती होता है ना, उसका लगता है चूर गिर रहा है, इतना व्हाइट पानी गिरता है। तो इसकी खूबसूरती के बारे में बताया गया। फिलहाल यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी बातें हैं कि इसकी फीट है 243 फीट से गिरता है, 20 फीट उछलता है, सुवर्ण रेखा नदी से निकलता है और लास्ट में कहाँ मिलता है बताओ? सुवर्ण रेखा नदी से जो पानी निकलता है ना, सुवर्ण रेखा नदी से ही झरना बना है। और सुवर्ण रेखा नदी कहाँ पे मिलता है? सुवर्ण रेखा नदी जो है बंगाल की खाड़ी में जाके मिल जाता है। बंगाल की, ये सब जिक्र है किताब में, बंगाल की खाड़ी में सुवर्ण रेखा नदी मिल जाता है। नदी समझ रहे हैं ना, नदी जो है समुद्र में जाके मिलती है। तो सुवर्ण रेखा नदी कहाँ है? झारखंड में है। कहाँ कहाँ से क्रॉस करती है तो बताता है सिंहभूम हो गया, बालासोर हो गया, है ना, सिंहभूम हो गया, बालासोर हो गया, धनबाद हो गया, रांची, इस सबको क्रॉस करते हुए बंगाल की खाड़ी में सुवर्ण रेखा नदी मिल जाती है, ठीक है ना। ये सारी बातें, सारा, सारी बातें सवाल में आपको देखने को मिलेगा। स्वर्ग का टुकड़ा किसको बोला गया? छोटा नागपुर को बोला गया है। बताओ तो क्या अब आप लोग कुछ समझ में आया? ओके जी, चलो बंगाल की खाड़ी। अब यहाँ पे, आ, अब यहाँ पे सवाल देते हैं और आप बनाइएगा फटाफट जवाब, है ना। चलिए सवाल यहाँ पे देखिए, सबसे पहला सवाल है, चलो फास्ट में यहाँ पे सवाल का जवाब दीजिए। देखिए सवाल क्या बोलता है, सवाल देखिए, अबरक और कोयला खदानों का वर्णन किसमें, किस पाठ में किया गया? अब हम आपके चैप्टर में यही एक चैप्टर है, जिसको बोला गया हुंडरू का जलप्रपात। और हुंडरू का जलप्रपात कहाँ है? झारखंड में। और आपको पता है अबरख और कोयला सबसे ज्यादा कहाँ होता है? झारखंड में होता है। और झारखंड में कौन चैप्टर के बारे में बताया गया? हुंडरू का जलप्रपात। तो इससे आप कनेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि और इस चैप्टर में झारखंड के बारे में कहीं जिक्र नहीं है, मतलब इस चैप्टर में अबरख के बारे में कहीं और जिक्र नहीं मिलेगा, इसी चैप्टर में जिक्र मिलेगा। आगे बोलता है क्या, स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूम एवं बालासोर से जिलों से निकलते हुए कहाँ मिलती है? अभी आपको बताया स्वर्ण रेखा नदी रांची से रांची गया, धनबाद जाता है, सिंहभूम, बालासोर, ऐसे ही नदी जो गुजरते हुए गुजरते हुए कहाँ चल जाता है बताओ? बंगाल की खाड़ी में स्वर्ण रेखा नदी जाके मिल जाती है, ठीक है ना। हाँ, स्वर्ण रेखा नदी मिल जाती है। हाँ, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा। इसको जितना डीपली पढ़िएगा ना आपको पूरा और अच्छा एक एक सेंटेंस आपको बातों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जितने अच्छे से पढ़ेंगे उतनी बातें मिलेगा। आगे बोलता है दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से ना जाने कितना पानी पहाड़ दान कर चुका है। इसमें बताया गया कि दानी दान करता है ना तो कितना गुमान करता है कि हमने दान किया, लेकिन बोलता है पहाड़ से पानी कितना दे रहा, दिन रात पानी आ रहा तो आ रहा तो आ रहा तो आ रहा है ना, पानी आ रहा, तो अब इसका कुछ भी अभिमान नहीं है। ये बात, ये पाठ किसमें बोला गया है, किसमें ये बात बोला गया है? तो हुंडरू का जलप्रपात में ये बात बोला गया। बोलता हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक पाठ साहित्य की कौन सी विधा है? देखिए इसकी विधा क्या है, हुंडरू का जलप्रपात क्या है? तो यात्रा वृत्तांत। क्या है? यात्रा वृत्तांत। नेक्स्ट बोलता है पुरुलिया रोड से हुंडरू का जलप्रपात की दूरी कितनी है? पुरुलिया से हुंडरू, रांची से पुरुलिया तेरह है, है ना, सॉरी रांची से पुरुलिया चौदह मीटर, रांची से पुरुलिया चौदह, ये बात याद कर लीजिएगा। रांची से, रांची से जाइएगा पुरुलिया तो आपको मिलेगा चौदह, हाँ चौदह मील है ना, चौदह मील जाना पड़ेगा। और फिर पुरुलिया से जाइएगा कहाँ, हुंडरू ना जी, पुरुलिया से हुंडरू जाइएगा तो आपको तेरह मिल जाना पड़ेगा। तो टोटल अगर बोलेगा रांची से, रांची से हुंडरू कितना है, तो रांची से हुंडरू सत्ताईस मील दूरी है। और पुरुलिया से हुंडरू बोला गया, पुरुलिया रोड से हुंडरू का जलप्रपात की दूरी कितना हो गया, तो पुरुलिया से हुंडरू हो गया तेरह मील। क्लियर है? चलो आगे बोलता सवाल है कि छोटा नागपुर के निवासी सादगी के अवतार और गरीबी को मूर्ति, यह पंक्ति किस पाठ में है? अब बताओ, सिंपल सी बात है, छोटा नागपुर किसमें जिक्र है? आप कहानी पढ़ो, नहीं पढ़ो तो आपको पता चल गया, भाव पता चल गया, इसका कहने का मतलब हुंडरू का जलप्रपात के बारे में बताया गया है, वही तो छोटा नागपुर के बारे में जिक्र है। आगे बोलता है हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक अध्याय में किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया? देखिए बताया किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है। अब ये किताब में खोजते रह जाएगा, मिलेगा नहीं, बच्चा ऊपर पढ़ेगा तब मिलेगा, जो ऊपर पीला सा लिखा हुआ जो मैंने शुरू में बताया था, किसके प्रति बोलता ये सब सवाल पूछा गया है ना, किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है, किसके प्रति विश्वास प्रकट किया है, तो बताओ बहुलवादी है ना, बहुलवादी संस्कृति के प्रति विश्वास प्रकट किया गया है। और, और क्या है, और क्या था, आदिवासी संस्कृति को उजागर करने का कोशिश किया गया, ठीक है ना। ये हो गया, दो पॉइंट आगे रहेगा। हुंडरू का जलप्रपात किस राज्य में है? देखिए कितना मस्त वाला सवाल है। कहाँ है भाई? झारखंड में है। कहाँ है? झारखंड में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बोलता रांची से हुंडरू का जलप्रपात की दूरी कितनी है? रांची से हुंडरू, अब रांची से हुंडरू जाना है तो रांची से हुंडरू डायरेक्ट नहीं, रांची से पुरुलिया, पुरुलिया से हुंडरू, तो चौदह और तेरह कितना हो जाएगा? सत्ताईस मील दूरी हो जाएगा। रांची से हुंडरू कितना है? सत्ताईस मील की दूरी है, ठीक है नहीं? ओके चलिए ठीक है, आगे सवाल देखते हैं। सवाल क्या बोलता है? स्वर्ग का एक टुकड़ा कौन है? इसमें से कौन है जो स्वर्ग का एक टुकड़ा है? तो आपके किताब में दिया हुआ है कि छोटा नागपुर जो है ना, क्या है बच्चों? स्वर्ग का एक टुकड़ा है। छोटा नागपुर क्या है? स्वर्ग का एक टुकड़ा है। आगे बोलता है कामता प्रसाद सिंह काम रांची पाठ का रचित पाठ का शीर्षक है, यानी कि इसमें से किस चैप्टर के राइटर है कामता प्रसाद सिंह काम, है ना? इसमें से किस चैप्टर के राइटर है कामता प्रसाद सिंह काम? तो अभी तो हम वही चैप्टर ही पढ़ रहे हैं, अभी तो सारा चैप्टर मिक्स जब आएगा तो आपको सोचना पड़ेगा ज्यादा, लेकिन अभी तो हम उसी के बारे में ही पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग हुंडरू का जलप्रपात के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं, लेकिन दिमाग में याद रखिए जब सवाल मिक्स हो जाएगा तो पढ़ेंगे, है ना। बोलता हुंडरू का पानी किस तरह चक्कर काटता है? बताइए। देखिए सवाल है, किताब में पूरा दिया हुआ है, तो बोलेगा सांप की तरह चक्कर काटता है पानी। नेक्स्ट है, साध्य की पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो। ये बात किसने बोला था? तो मैंने आपको बताया गांधी जी का एक कथन था कि साध्य की महत्ता और पवित्रता तभी महान होता है जब उसका साधन अच्छा हो, साधन महान हो। ये किसने बोला था? महात्मा गांधी जी बोला। किसने बोला था? महात्मा गांधी जी ने बोला था जी, याद रहेगा। बोलता कि किंवदंती, देखिए यही था, किम किम क्या है, किंवदंती के अनुसार हुंडरू से कितने मील की दूरी पर कुछ लोगों ने हुंडरू से भी कई गुना बड़ा पर्वत देख, प्रपात देखा है। मतलब इसकी यही ब्लॉगिंग कर रहे थे ना, यही ब्लॉगिंग यात्रा वृत्तांत कर रहे थे, यही बोलते हैं किंवदंती के अनुसार बोलता है कि कुछ लोग ऐसा बोल रहे थे कि हुंडरू से सात मील की दूरी पे, कितना मील? सात मील की दूरी पे जो है हुंडरू से भी काफी बड़ा, का, कई गुना बड़ा जो है प्रपात है, झरना है, है ना, वाटरफॉल है। आगे बढ़ते हैं, रांची से पुरुलिया वाली सड़क पर कितने मील जाने से हुंडरू पहुंचने वाली सड़क मिलती है? रांची से पुरुलिया, क्या बोलता है, रांची से पुरुलिया वाली सड़क पर कितने दूर जाएंगे तो हुंडरू पहुंचने वाली सड़क मिलेगा। मतलब रांची से पुरुलिया की दूरी पूछ रहा है, सिंपल सी बात है। तो रांची से पुरुलिया दूरी कितना है? चौदह मील है। रांची से पुरुलिया चौदह, पुरुलिया से हुंडरू तेरह। चले ठीक है, ये सब <laughs> यार ये सब खुद से करने की जरूरत है। हुंडरू इतना बड़ा प्रपात है जहां फुट से पानी, कितना फीट से बताओ, कितना फीट से पानी गिरता है? तो आपको पढ़ना है तो दो सौ तैतालीस फुट है ना, दो सौ तैतालीस फुट से पानी गिरता है। इतना बड़ा जलप्रपात है कि दो सौ तैतालीस फुट से पानी गिरता है। ओके, आगे आता है स्वर्ण रेखा नदी। स्वर्ण रेखा क्या है? तो स्वर्ण रेखा एक नदी है। क्या है? नदी। क्या है? स्वर्ण रेखा एक नदी है। और हुंडरू का उद्गम स्थान भी ही है। उद्गम समझते हैं जहां से निकलता है। हुंडरू का उद्गम स्थान कहाँ है? स्वर्ण रेखा नदी से निकलता है। और स्वर्ण रेखा नदी लास्ट में कहाँ मिल जाता है? बंगाल की खाड़ी में। ये पॉइंट याद करना, बंगाल की खाड़ी में जाता है। सवाल भी यहाँ पे लास्ट हो गया। चलिए, जैसे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे बच्चे ने बहुत गजब गजब का आंसर दिया था, बहुत अच्छा लगा था। जैसे मैं आप लोग का दिखाता हूँ, एक मिनट, मैं आप लोग का दिखाता हूँ कहाँ गया, वेट करो वेट करो। आप लोगों ने बहुत गजब गजब का लिखा है, लेकिन एक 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 चीज की और थोड़ा ना कमी कुछ कुछ बच्चों में, वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। आपको इसमें भी होमवर्क देने वाले हैं। होमवर्क क्या देंगे, जैसे आप यूट्यूब ओपन करते हैं ना, तो अभी आप जो ओपन करके देख रहे हो, क्या जल्दी खुल जा भाई, इतना देर करोगे तो कैसे काम चलेगा। अभी आप देख रहे हो क्या, AA ONLINE SOLUTION। अरे यार एक मिनट, AA ONLINE SOLUTION है ना, एक मिनट एक minute, AA ONLINE SOLUTION open करो। अभी मैंने कल जो पढ़ाया था आपको, कल क्या पढ़ाया था याद है आपको? कल मैंने पढ़ाया था ईद, ईदगाह नहीं था ना, बालगोबिन्द भगत पढ़ाया था ना। कल मैंने आपको पढ़ाया था बालगोबिन्द भगत, कहाँ चला गया बालगोबिन्द भगत, एक मिनट एक मिनट, कल मैंने आपको पढ़ाया था बालगोबिन्द भगत, देखिए ध्यान से। और बालगोबिन्द भगत में आप लोगों ने जो आंसर दिया बड़ा अच्छा लगा आप लोग का आंसर देख करके, बहुत मजा आया था कि आप लोग गजब का आंसर दिए थे, है ना। देखिए बालगोबिन्द भगत जो आपने आपने पढ़ा था, इसी तरह से इसमें आंसर मैं आपको देने के लिए बोलूंगा। आप लोग का जो आंसर देखा मैंने, काफी मजा आया, काफी मजा आया आंसर देख करके। हम्म, बजेगा, हाँ? बजेगा, एक मिनट भाई, बजना शुरू हो जाएगा। अच्छा इसका देखिए यहाँ पे आप लोग कमेंट है, देखिए सारे बच्चे ने बहुत अच्छा सा कमेंट किया था, बहुत अच्छा लगा कमेंट आप लोग का देख के, बहुत मजा आया। इसीलिए इस चैप्टर देखिए बालगोबिन्द भगत के बारे में बोला था, सारे बच्चों ने बहुत अच्छा सा कमेंट किया था बालगोबिन्द भगत के, जहां तक समझ में आया था वहां तक लिखा था, बहुत अच्छा अच्छा कमेंट मारे थे आप लोग, सर ये है बालगोबिन्द भगत ये है। अब आपके लिए फिर से होमवर्क दे रहे हैं, फिर से एक होमवर्क दे रहे हैं, और वो होमवर्क क्या रहेगा बताओ, होमवर्क क्या रहेगा याद है? क्लू कुछ तो मिल गया ना, कुछ तो हिंट मिल गया। अभी हम लोग पढ़ रहे हैं किसके बारे में, हुंडरू का जलप्रपात के बारे में पढ़ रहे हैं, हुंडरू का जलप्रपात के बारे में पढ़ रहे हैं। खोलना भाई जल्दी से यार, हुंडरू का जलप्रपात। तो अब होमवर्क ये रहेगा, होमवर्क ये रहेगा कि हुंडरू का, देखिए सब लोग को निकाल लीजिए, हुंडरू का जलप्रपात, हुंडरू का जलप्रपात के बारे में आपको ना एक ही में कमेंट करना, बार बार नहीं, मतलब एक ही बार में लिख देना है। जितना तुम जानते हो हुंडरू को जलप्रपात के बारे में अभी जो जो खासियत बताए हैं कि हुंडरू जलप्रपात में आपने क्या जाना, हुंडरू के जलप्रपात के बारे में खासियत बताओ कि कितना फीट ऊंचा है, कहां से निकलता है, कितनी दूरी है, जितना तुम जानते हो कम से कम पांच लाइन सबको लिख देना है कमेंट बॉक्स में। कितना लाइन? कम से कम पांच लाइन सबको लिखना है। ओके, कम से कम सारे बच्चों को पांच लाइन लिखना है, बहुत अच्छा लगेगा। और मैं चैलेंज के साथ बोल रहा हूं, एक बार अगर आपने लिख दिया ना, जितना मर्जी पूरा भड़ास निकाल दो, पूरा जितना तुम जानते हो, जितना मैंने अभी पढ़ाया है सबको लिख दो। कम से कम पांच लाइन से कम मत लिखना, ज्यादा ही ज्यादा लिख देना, लेकिन इससे कम मत लिखना। और एक इंपॉर्टेंट बात कि आपको यहाँ पे बता दूं कि वेबसाइट पे टेस्ट भी हो रहा है, है ना, लेकिन आप लोग टेस्ट देते कहाँ है ना, टेस्ट देते तो नहीं है ना वेबसाइट पे आप लोग टेस्ट, बहुत कम बच्चा टेस्ट देता है। देखो वेबसाइट को ओपन करो और ओपन करने के साथ आज क्या टेस्ट हो रहा है आज मैं बताता हूं। आज किसका टेस्ट हो रहा है भाई, आज मेरे ख्याल से मैथ है क्या जी। देखो ओपन गूगल पे ओपन करोगे AA ONLINE SOLUTION, यहाँ पे जाना, इसको ओपन करना, ओके, और इसको ओपन करने के बाद, हाँ इसको ओपन करने के बाद, इसको ओपन करने के बाद देखो नीचे यहाँ पे आओगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखो डेली टेस्ट here, यहाँ पे जाइए, आज टेस्ट हो रहा, टेस्ट दीजिए। और बच्चों को मैं बता देता हूं कि बच्चों जिसको अगर, हाँ जिसको अगर ग्रुप वगैरह में जुड़ना है तो देखिए आपको यहाँ नंबर, यहाँ पे एक मोबाइल नंबर जा रहा है ना, मोबाइल नंबर जा रहा है बिरासी दस बयालीस बत्तीस डबल जीरो। जो न्यू बच्चे देख लीजिए, इस मोबाइल नंबर से कांटेक्ट कर सकते हो, जिसको उर्दू, सिर्फ उर्दू और नॉन हिंदी का, उर्दू और नॉन हिंदी का नोट्स लेना है उसके लिए सिर्फ 99 एक ही बार लगेगा, पूरा वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, पूरा चैप्टर का क्वेश्चन आंसर लॉन्ग शॉर्ट सब मिलेगा, उसका सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है ना, नोट्स भी उसका अवेलेबल रहेगा। तो आप क्या करना है, AA ONLINE SOLUTION, AA ONLINE SOLUTION का एप्लीकेशन अपना, है ना, ये AA ONLINE SOLUTION क्या है, ऐप है, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा, जुड़ जाएगा। और जो बच्चा चाहता है नहीं सर हम सब कुछ लेंगे, तो आपको सिर्फ 299 देना पड़ेगा, साइंस मैथ सब कुछ वहां पे मिल जाएगा। इसकी खासियत यह है कि 299 में यहाँ पे आपको लाइव क्लास हो रही है डेली शाम के 5 बजे, आप जिस टाइम चाहो देख लो, लाइव क्लास हो रही है, मैथ के लिए स्पेशल क्लास हो रही है। फिर आपको यहाँ पे टेस्ट भी आपको देखने को मिलेगा, टेस्ट सीरीज भी देखने को मिलेगा, जो कि 99 में फायदा नहीं मिलेगा, 299 में फायदा मिलेगा। जिस बच्चे को चाहिए आप नंबर दिया हुआ कांटेक्ट कर लो, या तो डाउनलोड करके खुद से ज्वाइन हो जाओ, ठीक है ना। तो देखते हैं, अब सबसे बड़ी बात है कि आप लोग का कमेंट हम देखना चाहते हैं, सारे बच्चों को, सारे बच्चों को कमेंट देखना चाहते हैं, देखते हैं कौन जल्दी, कितना जल्दी कमेंट करता है और कौन कितना अच्छा सेंटेंस लिखता है, उसको वहां पे मजा आ जाएगा, पढ़ने में हमको मजा आ जाएगा, ठीक है। That's all, thank you everyone. Okay, last करते वीडियो को।